तो दोस्तों हमारे स्क्रीन पर देखेंगे ये fingerprint सेंसर दिख रहा है। सिंपली दोस्तों अपना फिंगर इस तरह से लगाएंगे और ये हमारा सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा, ठीक है। सो हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही कमाल का होने वाला है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ Vivo Y53s mobile में दोस्तों in display fingerprint lock Kaise लगाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आप जो है अपने स्क्रीन पर फिंगर लगाएंगे और आपका फ़ोन जो है ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो ये setting दोस्तों बहुत ही आसान तरीके से आप कर पाएंगे। तो दोस्तों ये setting करने के लिए मैं आपको बता दूं, सबसे पहले जो है आप अपने मोबाइल की setting को ओपन कर लेंगे, ठीक है। और ओपन हो जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे आएंगे, देखेंगे सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे देखेंगे स्क्रीन लॉक का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों आपका जो भी पासवर्ड या पिन यानी जो भी लॉक लगा हुआ है, सिंपली दोस्तों उसे हटा देना है। यहाँ यानी नॉन पे हमें क्लिक कर देना है, यानी दोस्तों हमारे फ़ोन में कोई भी लॉक नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों इतनी setting करने के बाद में दोस्तों यहाँ से बैक चले जाएंगे हम। तो दोस्तों सबसे पहले हम अपने प्ले स्टोर को ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद में दोस्तों यहाँ सर्च आइकन पे हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे लिखना है दोस्तों वीवो थीम्स, ठीक है। ये लिख के हमें सर्च कर देना है और ये वाला ऐप हमारा दोस्तों यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है। और जैसे ही शो हो जाएगा दोस्तों यहाँ से आप जो है पहले क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है और जैसे डाउनलोड हो जाएगा ये दोस्तों ओपन का ऑप्शन शो हो जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में दोस्तों थोड़ा सा वेट करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देखेंगे कोने में थ्री लाइन दिख रही है, इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे देखेंगे फ्रंट टच ओएस का ऑप्शन हो रहा है, सिंपली इस पर हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। और क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे चले आना है, हमें देखना है वन टू थ्री फोर और फाइव सिक्स, ये छठे नंबर वाला जो भी थीम्स है दोस्तों इस पर हमें क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में दोस्तों थोड़ा सा छोटा सा एक ऐड आएगा, ठीक है। और ऐड को हमें बंद कर देना है यहाँ से। अब दोस्तों जैसे हमारा ऐड को कैंसिल करेंगे, अब कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखेंगे ये डाउनलोड का ऑप्शन शो हो गया, सिंपली दोस्तों डाउनलोड पे हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। और क्लिक करने के बाद में दोस्तों ये हमारा बहुत जल्दी ही डाउनलोड हो जाएगा, चौबीस एम बी का मात्र ये थीम्स है। अब दोस्तों ये हमारा फिर से ऐड आ गया है, इस पर हम क्लिक करके बैक चले जाएंगे और यहाँ पे दोस्तों देखेंगे ये हमारा डाउनलोड हो गया है। तो यहाँ पे देखेंगे चेंज थीम्स का ऑप्शन हो रहा है, इस पर हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। और क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे देखेंगे कोने में मी का ऑप्शन हो रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में दोस्तों अब यहाँ पे देखेंगे लोकल थीम्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों जो अभी हमने डाउनलोड किया है वो थीम्स यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। सिंपली दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में दोस्तों अब यहाँ से हमें अप्लाई पे क्लिक कर देना है, ठीक है।
और जैसे ही क्लिक कर देंगे ये सक्सेसफुली हमारा अप्लाई हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों ये हमारा थंब सक्सेसफुली लग चुका है। अब दोस्तों जो है हम अपने पावर बटन को इस तरह से बंद करेंगे। तो दोस्तों जैसे हम अपने पावर बटन को प्रेस करेंगे और ये हमारा स्क्रीन ओपन होगा, यहाँ पे देखेंगे fingerprint सेंसर दिख रहा है। सिंपली अपना फिंगर इस पे लगाएंगे और ये हमारा ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों Vivo Y53s mobile में आप जो है जुगाड़ लगा के fingerprint स्क्रीन लॉक बना पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।